Hello everyone, I am Atharva Aggarwal, currently second year MBBS student at AIIMS Bhopal. आप सबको पता है कि आपका MBBS 4.5 इयर्स का होता है, जिसके आप प्रिपरेशन कर रहे हो। उसके बाद आपको कितना स्टाइपेंड मिलता है ड्यूरिंग इंटर्नशिप और कौन से कौन से कॉलेज कितना कितना स्टाइपेंड देता है, ये सब आपको मैं बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। ये वीडियो किसी को बूस्ट करना है, कुछ करना है नहीं, ये वीडियो बेसिकली है इसलिए क्योंकि यार बहुत लोग आप में से गरीब बैकग्राउंड से है जिनका जिनके पास इतने पैसे नहीं है सस्टेन करने के लिए, तो उनको फटाफट से एक घर में अर्निंग पर्सन बनना है, ठीक है। तो जैसे ही आप MBBS खत्म करोगे आप सेल्फ डिपेंडेंट बन जाओगे, इंडिपेंडेंट बन जाओगे। तो क्या क्या सैलरी मिलने वाली होगी, कौन सा ऐसा कॉलेज है जो आपको 80,000 स्टाइपेंड देता है पर मंथ, ठीक है, वो बताऊंगा वीडियो के अंदर। AIIMS में कितना मिलता है और बाकी कौन कौन से स्टेट में कितना कितना मिलता है, ये सब बताऊंगा आपको इस वीडियो के अंदर। मेजर मेजर स्टेट्स में कवर कर लूंगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और अगर वीडियो अच्छी लगे, इंफॉर्मेटिव लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना NEET कंटेंट सबके लिए, और होप करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आए, ठीक है। तो सबसे मेजर पहला क्वेश्चन कि भैया AIIMS में कितनी मिलती है स्टाइपेंड। स्टाइपेंड क्या होता है भैया, जब आप MBBS खत्म करते हो 4.5 ईयर्स का, 4.5 ईयर में आपका first year, second year, third year and fourth year होता है। जैसे आप साढ़े चार साल का MBBS खत्म कर लोगे आप बन जाओगे डॉक्टर, और अब आप प्रैक्टिस करोगे, इंटर्नशिप करोगे, ठीक है। अगर आप खुद के कॉलेज से ही प्रैक्टिस करते हो तो उसको कहते हैं इंटर्नशिप, ठीक है, और मोस्टली यही होता है। तो जो AIIMS में इंटर्नशिप में आपको स्टाइपेंड मिलता है, ठीक है, स्टाइपेंड मनी जो होती है वो होती है लगभग अभी के हिसाब से तेईस हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास है, two three five zero zero rupees आपको मिलते हैं जो लेटेस्ट डेटा है उसके अकॉर्डिंग AIIMS के अंदर। और हर सेंट्रल इंस्टीट्यूट के अंदर वही है, चाहे आप बोल लो I M H, B H U बोल लो या कोई भी सेंट्रल इंस्टीट्यूट में ये आपकी सैलरी होती है पर मंथ इंटर्नशिप में एक साल के लिए वो मिलती है। जब आप पूरा आप एक साल इंटर्नशिप करते हो तेईस हज़ार पाँच सौ रुपये, ठीक है। इसके बाद कौन सा ऐसा कॉलेज है भैया जिसमें हाईएस्ट मिलती है, ठीक है, तो वो कॉलेज है AFMC। AFMC में क्या होता है कि आपको पता है कि आपकी जैसे आप MBBS खत्म करोगे आप आर्मी में लग जाओगे डायरेक्टली, ठीक है, डायरेक्टली आप आर्मी में लग जाओगे और वहाँ पे आपकी सैलरी जो होगी, जो इंटर्नशिप वहाँ पे कहा जाता है, वैसे बेसिकली वहाँ पे इंटर्नशिप नाम का कुछ ऐसा होता नहीं है। 4.5 ईयर खत्म हो जाएंगे आपके, तो डायरेक्टली आर्मी में काम करोगे और वो जो सैलरी होगी आपकी, जो स्टाइपेंड जो है ना वो कह रहा हूँ, वो होता है अस्सी हज़ार से नब्बे हज़ार, जो मुझे जानकारी मिली है मेरे कुछ फ्रेंड्स है, eighty thousand to ninety thousand rupees per month, ठीक है। ये होती है जो काफ़ी अच्छी खासी आपको मिल रही होंगी सैलरी, जो initially it's very good for doctor, ठीक है। थर्ड, कौन कौन से स्टेट ऐसे है भैया, दिल्ली में क्या है, दिल्ली में तेईस हज़ार पाँच सौ है, ठीक है। हाईएस्ट स्टेट में अगर बात की जाए तो आसाम एक highest, one of the highest states में से एक आता है, जहाँ पे लगभग thirty one thousand five hundred rupees salary मिलती है, स्टाइपेंड मिलता है आफ्टर कंप्लीटिंग your MBBS.
ये before becoming a full fledged doctor है, ठीक है। आप एज अ जे आर काम नहीं कर रहे हो। जे आर क्या होते हैं? जूनियर डॉक्टर। जूनियर डॉक्टर वो होते हैं जो MBBS खत्म कर चुके होते हैं। तो ये जे आर की सैलरी नहीं है, ये MBBS के दौरान जो मेन कोर्स के बाद आपका एक साल की इंटर्नशिप होती है उसमें सैलरी मिलेगी, वो आपकी सैलरी है, ठीक है। इसको कर्नाटका में बढ़ा दी गई है, कर्नाटका में अभी थर्टी थाउजेंड कर दी है, थर्टी थाउजेंड, ठीक है। कई स्टेट में अच्छी खासी है, उड़ीसा में बीस हज़ार कर दी गई है, ठीक है। मणिपुर में सत्रह से बीस हज़ार के आसपास है, छत्तीसगढ़ में बीस हज़ार के आसपास है, चंडीगढ़ में बीस हज़ार के आसपास है। सबसे कम जो है तमिलनाडु में अठारह हज़ार के आसपास है, वेस्ट बंगाल में सत्रह हज़ार के आसपास, सत्रह हज़ार थी वेस्ट बंगाल में, बट वो बढ़ा के ट्वेंटी एट थाउजेंड के आसपास कर दी गई है, ठीक है। पंजाब में पंद्रह हज़ार के आसपास, बिहार पंद्रह, हरियाणा बारह, गुजरात तेरह, जम्मू कश्मीर में बारह हज़ार, तेलंगाना में बारह हज़ार, महाराष्ट्र में वन ऑफ द लोएस्ट है ग्यारह हज़ार रुपये पर मंथ मिल रहे हैं लगभग, मतलब मान लो कि three hundred rupees per day. But हाँ, ये as stipend, it is not your salary, इसमें आप सीख रहे हो बहुत कुछ, ठीक है। यूपी उत्तर प्रदेश में आपको मिल रहे होंगे सात हज़ार पाँच सौ रुपये, ठीक है। तो ये हो गया मोटे मोटे तौर पर सारी सैलरी आपकी इंटर्नशिप में। कोई स्टेट छूट गया हो तो मुझे बताना। गोवा में बीस हज़ार मिलती है, मैंने बता दिया है। एचपी हिमाचल प्रदेश में सेवनटीन थाउजेंड है, ठीक है। बाकी देख लेना, ये मेजर स्टेट्स जो मैंने बताया है, बिहार पंद्रह हज़ार है, इनमें इतना इतना आपका स्टाइपेंड होता है, हाईएस्ट जो जाता है। हाँ, और एक और चीज़, अगर आप एक्सटर्नशिप करते हो, what is externship? Externship मतलब क्या होता है कि आप MBBS आपने मान लो किसी कॉलेज से किया और आप कहीं बाहर जाके इंटर्नशिप कर रहे हो दूसरे स्टेट में या दूसरी जगह पे, डिपेंड, क्योंकि आपके पास मान लो पेरेंट्स का इशू है, फैमिली इशू है, तो बाहर से आपने अगर मान लो एक इंटर्नशिप जो थी वो अब बन जाएगी एक्सटर्नशिप, बट एक्सटर्नशिप में पेमेंट नहीं मिलती है, नो स्टाइपेंड, ठीक है। तो इस वजह से जो एफ एन जी सी स्टूडेंट होता है, ठीक है, उनको कोई स्टाइपेंड नहीं मिलता है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो पूरा वीडियो का ये है कि AIIMS में जो स्टाइपेंड मिलता है वो मिलता है आपका twenty three thousand five hundred, applicable for all central institute. AFMC में अस्सी हज़ार, ठीक है। बाकी मोस्ट कॉलेजेस के अंदर सेंट्रल इंस्टीट्यूट के अंदर आता है तेईस चौबीस हज़ार के आसपास मिलता है। आसाम में थर्टी वन थाउजेंड मिलता है, कर्नाटका में थर्टी थाउजेंड मिलता है, और आपका लोएस्ट जाता है यूपी में सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। यूपी में शायद बढ़ जाएगा, सत्रह अठारह हज़ार तक जाएगा, लेट्स सी व्हाट हैपेंस. बाकी मैंने आपको पूरी जानकारी दे दी है, होप करता हूँ कि ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो लगा होगा आपको, क्योंकि आप सब लोग यार इस फील्ड में आने वाले हो, आप में से बहुत सारे लोग इस बार सिलेक्शन लेंगे, बहुत सारे लोग डॉक्टर बनेंगे, तो उनको एक इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि कितना कितना कट कट ऑफ बोल रहा हूँ, कितनी कितनी सैलरी आपको मिलने वाली होगी, स्टाइपेंड मिलने वाला होगा ड्यूरिंग इंटर्नशिप, जैसे आप 4.5 ईयर्स का MBBS का प्रोफेशनल कोर्स खत्म करते हो तब, ठीक है। चलो, होप करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो, अगर वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक कर देना। चलो बाय बाय।